कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं math के मोस्ट इंपॉर्टेंट Subjective Question. इससे पहले मैंने क्या किया था, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रत्येक सब्जेक्ट का मैंने क्लियर कर दिया था। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया, वहां से जाकर के देख सकते हैं। अगर आप लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं यानी लेना चाहते हैं तो देखो बाबू, व्हाट्सएप में मैं क्या करता हूँ, भेज दिया करता हूँ, तो व्हाट्सएप ग्रुप जो है वो फुल हो चुका है। तो आप लोग क्या करना है, जितने भी बच्चे हैं वो सारे के सारे टेलीग्राम पे सर्च कर लेना Pankaj study centre, और वहाँ पे जा कर के उस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है, उस चैनल को, ठीक है। हम जितने भी बच्चे व्हाट्सएप पे भी जुड़े हुए हैं उन सभी को मैं कहूँगा कि जल्दी से आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि व्हाट्सएप पे संभव नहीं हो पाता है, वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक क्वेश्चन लेते हैं और कंसेप्ट के साथ समझने की पूरी कोशिश करते हैं। यहाँ पे पहला प्रश्न कहता है, और ये जो प्रश्न देख रहे हैं 2016 के एनुअल एग्जाम में, 2016 के कंपार्टमेंटल में एवं 2019 के और 2020 के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है, और इस बार के लिए ये बोर्ड मॉडल भी है। तो आइए कंसेप्ट के साथ हम क्लियर करते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले लिखेंगे हल। तो हमने लिखा यहाँ पे हल, और क्या कर, कहता है कि सिद्ध करे कि तीन प्लस अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो अपरिमेय संख्या ये सिद्ध करने के लिए कहता है, तो हम इसका जस्ट उल्टा मान लेंगे कि माना इतना एक परिमेय संख्या है, मान लो या कल्पना कर लो। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि कल्पना किया कि, कल्पना लिख देते हैं, कल्पना किया कि तीन प्लस के अंडर रूट पाँच जो है एक परिमेय संख्या है, बस उल्टा मान लेना है। तो हमने मान लिया कि परिमेय संख्या संख्या है, ठीक है। तो हमने मान लिया परिमेय संख्या है। तो जब इसे हम परिमेय संख्या माने हैं तो परिमेय संख्या के रूप में लिखेंगे, तो हम इसको लिखेंगे क्या, तीन प्लस के अंडर रूट पाँच बराबर में क्या लिखेंगे, बराबर में पी बाई क्यू। ये परिमेय संख्या के रूप में आ गया, क्योंकि पी बाई क्यू के रूप में जब हम लिखते हैं तो पी बाई क्यू किसको लिख सकते हैं, परिमेय संख्या को ही लिख सकते हैं। तो हम परिमेय संख्या के रूप में इसको लिख दिए, ठीक है, बराबर में। यहाँ से हम क्या करेंगे, हल करेंगे। तो हम क्या करते बाबू कि ये जो प्लस का तीन है ना, ये प्लस का तीन क्या है एक्चुअल में, ये परिमेय संख्या, रूट अंडर पाँच क्या है, अपरिमेय संख्या है। लेकिन आपको पता होगा कि परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या का योग जो होता है वो अपरिमेय संख्या ही होता है। तो इसमें जो परिमेय संख्या उसको हम उस साइड भेज देते हैं। तो ये रूट अंडर पाँच है, इसको रूट अंडर पाँच इधर ही रहने देते हैं और बराबर में ये लिखेंगे पी बाई क्यू और प्लस का तीन है, पक्षांतर करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का तीन, हमने कर दिया। इसके नीचे एक छिपा रहता है, हम एक लिख देते हैं। क्यू और एक का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा बाबू, क्यू होगा, है कि नहीं। क्यू से क्यू में हम भाग देंगे, भागफल एक होगा, एक से पी में गुना करेंगे तो हमारे पास तो हमारे पास क्या हो जाएगा बाबू, P ही हो जाएगा, क्योंकि Q से Q में भाग देंगे भागफल एक, एक से P में गुना करेंगे तो P होगा, ठीक है, माइनस एक से Q में हम भाग देंगे तो भागफल Q होगा, Q से तीन में गुना करेंगे तो ये थ्री क्यू हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो ये हमारे पास आ गया। अब ये बराबर का ये हमारे पास रूट अंडर फाइव है, रूट अंडर फाइव रहने देंगे, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ P और Q क्या आपको नजर आया, एक पूर्णांक नजर आ रहा है, और जो भी पूर्णांक होता है क्या होता है, एक परिमेय संख्या होता है। हम आपको समझाएंगे कि पूर्णांक होता क्या है, ठीक है। तो हम लिखेंगे कि यहाँ, यहाँ P और Q क्या है, पूर्णांक है, पूर्णांक है, हमने लिख दिया कि पूर्णांक है, ठीक है। तो P और Q पूर्णांक है, इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि P minus three Q बटे Q यह भी एक पूर्णांक होगा, है ना। तो P और Q पूर्णांक है एवं, एवं P minus के थ्री क्यू बटे में Q भी एक पूर्णांक है, पूर्णांक है। और आपको पता होगा पूर्णांक किसे कहते हैं। देखो पूर्णांक जो होता है जैसे जीरो से स्टार्ट होती है, ऋणात्मक वाले भी संख्या होते हैं और इधर धनात्मक वाले भी संख्या होते हैं, यानी जीरो के साथ साथ ऋणात्मक वाला संख्या और धनात्मक वाला संख्या सभी आते हैं, वो सारे के सारे पूर्णांक होते हैं। और जो भी पूर्णांक होते हैं वो सारे के सारे परिमेय संख्या होते हैं, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सारे के सारे पूर्णांक है और जो भी पूर्णांक होता है वो क्या होता है, परिमेय संख्या है। इसलिए हम कह सकते हैं कि p minus three Q by Q यह क्या है, एक परिमेय संख्या है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि इसलिए p minus के थ्री क्यू बाई क्यू क्या है, एक परिमेय संख्या है। P minus three Q by Q एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, संख्या है। और जब ये परिमेय संख्या है, ठीक है, और आपको पता है कि रूट अंडर पाँच क्या है, ये अपरिमेय संख्या, तो इसको भी यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। एवं रूट अंडर पाँच क्या है, अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या है, ठीक है, आपको दिख रही है ना, संख्या है, करेक्ट, हमने लिख दिया, ये अपरिमेय संख्या है। अब यहां से हम करेंगे क्या बाबू, आपने देखा कि यहाँ पे रूट अंडर पाँच जो कि एक अपरिमेय संख्या और बराबर में है ये परिमेय संख्या, तो क्या अपरिमेय संख्या बराबर परिमेय संख्या हो सकता है? कभी नहीं हो सकता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्या कि अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या संख्या बराबर परिमेय संख्या क्या बराबर हो सकता है? नहीं हो सकता है, तो हम लिखेंगे असंभव है, असंभव, असंभव है। तो असंभव है तो अतः हमारी कल्पना क्या हो जाएगी, गलत है। तो लिखेंगे अतः हमारी हमारी कल्पना कल्पना गलत है, गलत है, ठीक है। अतः हमारी कल्पना गलत है। इससे सिद्ध होता है कि, इससे सिद्ध होता है कि, सिद्ध होता होता है कि, इससे सिद्ध होता है कि क्या बाबू, तो तीन प्लस के अंडर रूट पाँच क्या है, एक अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या है। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आपने इसको सॉल्व कर लिया। तो पहला क्वेश्चन जो है बेहतरीन तरीके से आपने सॉल्व कर लिया, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। तो ये पहला प्रश्न था। आइए अब हम क्या करते हैं, दूसरा प्रश्न सॉल्व करते हैं। दूसरा प्रश्न क्या कहता है बाबू, यहाँ पे ध्यान से देखना। कहता है यदि बहुपद p इंटू एक्स इतना इतना का शून्यांक शून्यांक जो है बाबू वो अल्फा तथा बीटा है, तो alpha square plus beta square का मान ज्ञात करें, है ना। तो बड़ा सिंपल है, आपको दिया गया है कि, और देखो ये क्वेश्चन जो है ये 2018 के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है, इस बात को ध्यान रखना। तो p इंटू एक्स बराबर हमको दे रखा है एक्स स्क्वायर प्लस में x और प्लस में एक दे रखा है ना। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें a की वैल्यू क्या है, ये a की वैल्यू है, ये हमारे पास b की वैल्यू है और ये हमारे पास c की वैल्यू है। चलो तो यहाँ पे कहता है alpha square plus beta square का मान निकालने के लिए, तो बड़ा आसान है। Alpha square plus beta square का मान हम कैसे निकालेंगे, तो देखो बाबू ये ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर के फॉर्म में है। तो आपको पता है कि A square plus B square बराबर होता क्या है, तो A square plus B square बराबर होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस टू ए बी होता है, यही ना होता है। तो हम इस फॉर्म में ये दिया गया है, तो इसको हम क्या करेंगे, इस फॉर्म में तोड़ लेंगे, यानी ए प्लस बी के whole square minus two A B के फॉर्म में तोड़ लेंगे। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है बाबू, तो वो हम लिखेंगे। तो A plus sorry A square plus B square ये वाला होता है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ए प्लस बी यानी अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two A B, तो टू और ए के जगह पे अल्फा इंटू बी के जगह पे रख लेंगे बीटा, हमने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब यहां से हम क्या करेंगे बाबू, चलो मान पुट कर लेते हैं। अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होता है बाबू, माइनस बी बाई ए होता है, ये सूत्र होता है, इसका स्क्वायर कर दो, माइनस दो गुने अल्फा इंटू बीटा वाला क्या होता है, सी बाई ए होता है, तो हम सी बाई ए कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे बाबू, माइनस बी बाई ए का होल स्क्वायर है ना, तो माइनस बी, देख लो बी की वैल्यू क्या है यहाँ पे एक्स है, लेकिन एक्स नहीं लेंगे, इसमें एक छिपा रहा था वो एक ले लेंगे, है ना, तो माइनस एक कर देंगे। और ए, ए की वैल्यू क्या है एक्स स्क्वायर, इसमें भी एक छिपा है वो एक ले लेंगे, इसका होल स्क्वायर कर देंगे।
माइनस के दो गुने में सी बाई ए, तो सी का मान है एक हमारे पास और ए का भी मान एक्स स्क्वायर, उसमें एक छिपाया तो एक ले लेंगे। अब देखो इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, सिंपल सी बात है, माइनस एक का होल स्क्वायर करेंगे तो प्लस का एक होगा, माइनस के दो से एक में गुना करेंगे तो दो ही होगा, है ना। तो हमारे पास आएगा कितना, हमारे पास आएगा बाबू एक में से दो जाएगा तो माइनस का एक होगा। यही तो आंसर आ गया हमारे पास, ठीक है, यानी alpha square plus beta square की वैल्यू आ गई माइनस एक। अच्छा, एक मैंने ऐसे ही वीडियो बनाया था इस पर कि A square plus B square बराबर क्या होता है, तो एक लड़का ने कहा कि sir A square plus B square बराबर जो होता है ना वो A plus B into A minus B होता है। तो रे बाबू ये A plus B into A minus B जो होता है ना वो A square minus B square का होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। और मुझे ही कमेंट में कह दिया कि तुम गलती बता रहे हो, है ना। चलो होता है, अगर मिस्टेक हो जाती वो अलग बात है, लेकिन जहाँ पे हमें लगता है वो बता देते हैं। अच्छा, पहला ये तो था दूसरा प्रश्न, ठीक है। अब आइए अब हम क्या करते हैं बाबू, तीसरा प्रश्न ले लेते हैं। तो तीसरा प्रश्न को हम बेहतरीन तरीके से सॉल्व करते हैं। तीसरा प्रश्न क्या कहता है, यहाँ पे जरा ध्यान से देखिएगा, है ना। हाँ चलिए, तीसरा प्रश्न कहता है यहाँ पे कि दो संख्याओं का योग 50 है एवं उसमें से एक संख्या दूसरी संख्या की सात बट्टा तीन गुनी है, है ना। तो संख्या निकाले, तो बड़ा सिंपल है, मान लेते हैं कि दो संख्या, तो माना पहली संख्या, यहाँ तीसरा हम सॉल्व कर रहे हैं कि माना पहली संख्या, पहली संख्या, तो माना पहली संख्या x एवं दूसरी संख्या, दूसरी संख्या जो है भैया क्या मान ले, y मान लेते हैं, चलो y मान लिया, ठीक है। अब दोनों संख्या का, दो संख्या का योगफल, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रश्न से पहले, प्रश्न से, ठीक है। तो दो संख्या का योगफल करा है, यानी x plus Y ये दो संख्या है, इनका योगफल दे रखा है 50, तो हम 50 लिखेंगे, इसको मान लेंगे समीकरण एक, हमने लिख लिया। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, फिर कहता है एवं उसमें से एक संख्या दूसरी संख्या की सात बट्टा तीन गुनी, एक संख्या यानी पहली संख्या का हो रहा है, तो पहली संख्या x है और दूसरी संख्या क्या है हमारे पास, दूसरी संख्या y है। तो कहता है कि एक संख्या दूसरी संख्या की क्या है, कितनी गुनी है तो बाबू, तो सात बटा तीन गुनी है। तो इसमें हम क्या करेंगे, दूसरी वाली संख्या में सात बटा तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो गुनी हो गया, है ना। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि x की वैल्यू आ गई सात बटा तीन वाई, करेक्ट। तो ये हम मान लेते हैं समीकरण दो। अब यहाँ पे लिख लेते हैं क्या बाबू कि समीकरण दो का मान एक में रखने पर, या डायरेक्ट हम कह सकते हैं कि x का मान एक में रखने पर, तो लिखते हैं कि x का मान समीकरण किसमें रख दे बाबू, तो एक में रखने पर, आ, रखने पर, ठीक है। तो एक में हम यहाँ पे क्या करते हैं, रख देते हैं। तो एक हमारे पास ये है x प्लस वाई बराबर पचास, तो x के जगह पे हम लिखेंगे क्या, सात बट्टा में तीन वाई और प्लस में लिखेंगे ये y तो y और बराबर में पचास तो पचास। इसके नीचे एक छिपा रहता है। अब तीन एक का एलसीएम लेंगे तो हमारे पास क्या होगा, तीन होगा। तीन से तीन में भाग में भागफल एक, एक से सात में गुना करेंगे तो सात, ये y है तो y रहेगा, प्लस में एक से तीन में भाग दिए तो भागफल कितना होगा, तीन होगा। तीन से y में गुना करेंगे तो थ्री वाई और बराबर में पचास हो जाएगा। अब यहाँ से हम क्या करेंगे बाबू, यहाँ से हम करेंगे क्या, तीन गो वाई और सॉरी सात गो वाई, तीन गो वाई, दस गो वाई होता है और बटा में तीन बराबर में ये पचास हो जाएगा। इसके नीचे एक छिपा रहता है। अब यहाँ से क्या करेंगे, आर पार गुना कर लेंगे, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन गुना कर लेंगे इससे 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 इससे, इससे, ठीक है। तो एक से दस वाई में गुना करेंगे तो दस वाई बराबर पचास से तीन में गुना करेंगे तो पचास गुने तीन हो जाएगा। इसलिए हम कह सकते हैं कि y का मान जो आएगा वो पचास गुने में तीन और बट्टे में दस, क्योंकि गुना में है तो पक्षांतर करेंगे तो बट्टा में जाएगा। ये से ये कट गया है ना, जीरो से जीरो, तो बचा पाँच गुने तीन तो बराबर पंद्रह हो जाएगा। तो y का मान आ गया पंद्रह, क्या आ गया, y का मान आ गया पंद्रह। तो अब हम लिखेंगे क्या, y का मान समीकरण एक या दो किसी में भी रख दो तो x का मान निकल जाएगा। तो चलो हम यहाँ पे लिखते हैं y का मान समीकरण किस में रख दे बाबू, तो समीकरण हम रख देते हैं किसमें, तो एक दो में रख देते हैं। चलो दो में रखने पर, रखने पर ओके। तो दो हमारे पास क्या है, दो हमारे पास है x बराबर सात बटा तीन वाई है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे क्या, x बराबर सात बटा तीन वाई है, तो y के जगह पे हम क्या लिखेंगे, y का जो वैल्यू है पंद्रह, तो पंद्रह लिख देंगे। काटो तीन पचे पंद्रह, तो x का मान क्या आएगा, सात पचे पैंतीस, पैंतीस आ गया। तो x का मान पैंतीस और y का मान पंद्रह, तो हम क्या लिख सकते हैं, पहली संख्या जो हम माने थे x, तो x का मान आया हमारे पास पैंतीस, तो पहली संख्या पैंतीस और दूसरी संख्या क्या मानते y, y का वैल्यू कितना आया था, पंद्रह आया था, है ना, यह पंद्रह तो है, तो हम y के जगह पे लिख देंगे पंद्रह। ये काम जो है मैंने ऊपर कर दिया, आप लोग इसमें टच मत करना, इसी बात को नीचे लिख देना क्या था, पहली संख्या पैंतीस और दूसरी संख्या पंद्रह, ऐसे लिख देना, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर आ चुका है। चलो अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं। तो हम क्या करेंगे बाबू, चौथा प्रश्न को जो है वो हम सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो चौथा प्रश्न कहता है कि गुणनखंड विधि से, क्या कहता है बाबू, गुणनखंड विधि से द्विघात समीकरण इतना इतना के मूल ज्ञात कीजिए। तो ये तो बड़ा सिंपल ही है, 2016 के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है। देखो एग्जाम में जो होता है ना, ज़्यादातर सिंपल सिंपल ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई हार्ड नहीं पूछा जाता है।
तो मूल ज्ञात करना है। यहाँ पे हमारे पास देखो चौथा प्रश्न है, कहता है एक्स स्क्वायर माइनस के थ्री एक्स और माइनस के दस बराबर में जीरो। कोई दिक्कत है, गुणनखंड विधि से कह रहा है ना, तो गुणनखंड विधि फर्स्ट इंटू लास्ट कहता है, तो फर्स्ट से लास्ट में गुना करेंगे तो माइनस के दस एक्स स्क्वायर होगा, क्योंकि माइनस दस से एक्स स्क्वायर में गुना करेंगे तो माइनस दस एक्स स्क्वायर होगा। इस तरीके से तोड़ लो कि जोड़ने या घटाने पर माइनस के तीन एक्स पूरे और गुना करने पर माइनस के दस एक्स स्क्वायर पूरे। तो पाँच दूनी दस, चलो पाँच दो में तोड़ देते हैं, इसको हम तोड़ेंगे एक्स स्क्वायर माइनस के पाँच एक्स और प्लस के दो एक्स। अब गुना कर लो, पाँच दूनी दस हो जाएगा, माइनस प्लस में गुना करेंगे तो माइनस होगा, एक्स एक्स में गुना करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। एक कंडीशन लागू कर दिया। अब देखो माइनस के पाँच एक्स प्लस के दो एक्स, यानी माइनस पाँच एक्स घटेगा दो एक्स में से तो माइनस के तीन एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब ये माइनस का दस है तो दस बराबर में जीरो, क्लियर। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, आ, इन दोनों में इसमें दो टुकड़ी में कर लेना है, इसको इससे कॉमन ले लेना, इसमें इससे कॉमन लेना, ठीक है। तो इसमें कॉमन क्या हो जाएगा हमारे पास बाबू, कॉमन लेना आता ही होगा, है ना। ये x common लेंगे इसमें तो हमारे पास ये x और माइनस के कितना हो जाएगा, और ये पाँच है ना तो हम पाँच ले लेंगे, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। ये प्लस है तो हम लिखेंगे प्लस, इसमें कॉमन दो कॉमन हो रहा है तो दो लेंगे, x और माइनस के दो पंचे दस हो जाएगा। जो भी कॉमन लेते हैं उससे हम क्या करते हैं, उसमें भाग देते हैं। तो अगर x common लिए तो एक्स स्क्वायर में भाग देंगे तो x बचेगा, माइनस तो माइनस, x common लिए हैं तो पाँच एक्स में हम भाग देंगे तो सिर्फ पाँच हो जाएगा, क्योंकि एक्स एक्स तो कट जाएगा तो पाँच ही ना बचेगा। इन दोनों में से एक बाहर कर लो, है ना, तो x minus के पाँच इंटू एक्स प्लस के दो और बराबर में जीरो। तो इसके भी बराबर में जीरो रखना है और इसके भी बराबर में जीरो रखना है। तो x का मान एक आएगा प्लस का पाँच और एक आएगा x का मान माइनस के दो। ये मैंने डायरेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये आंसर आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। तो चौथा हमारे पास ये सॉल्व हो चुका है। अब हम क्या करेंगे बाबू, अगला प्रश्न सॉल्व करेंगे। चौथा सॉल्व हो गया, पांचवा ले लेते हैं और पांचवा को बेहतरीन तरीके से क्या करते हैं हम सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। पांचवा क्या कहता है जरा ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं। पांचवा ये प्रश्न है और इस सब का योगफल निकालने के लिए कह रहा है। ये तो बहुत आसान है ना। चलिए कैसे निकालेंगे, इतना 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 का योगफल है तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे प्रथम पद ए, ए बराबर हमारे पास 25 है और उसके बाद डी निकाल लेंगे। तो डी निकालते कैसे, आगे वाले पद में से पीछे वाले पीछे वाले पद को घटा देते हैं, तो 28 में से 25 घटाएंगे तो 3 आएगा, ठीक है। अच्छा, आपको पता होगा कि ये पहला पद है यानी ए वन है, ये ए टू है, ए थ्री है, लेकिन ये कैमा पद है हमें पता नहीं है, तो इसके लिए हम इसको क्या मान सकते हैं, ए एन मान सकते हैं, है ना। ये ए वन, ये ए टू, ये बी टू, कहने का मतलब ये पहला पद, ये दूसरा पद, तीसरा पद, लेकिन ये कैमा पद है हमें पता नहीं, इसके लिए ए एन मान लेंगे। तो ए एन की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, ए एन की वैल्यू आ जाएगी एक सौ, करेक्ट, हमने कर दिया। लेकिन याद रखना इसका योगफल निकालना है, तो योगफल निकालने के लिए आपको एन पता होना चाहिए। जब तक एन नहीं पता होगा आप योगफल किसी भी सूरत में नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे हम सबसे पहले ए निकाल लेते हैं, लिख लेना यहाँ से हल, ठीक है। अच्छा, एन, एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन का फॉर्मूला होता है ए प्लस में एन माइनस के वन इंटू डी होता है, ठीक है, राइट, ठीक है। एन के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, एक सौ लिख सकते हैं और बराबर में A plus N minus one into D, तो ए के जगह पे है पच्चीस प्लस में एन माइनस के वन इंटू डी, डी के जगह पे हमारे पास तीन, और यहाँ से हो जाएगा एक सौ बराबर लिखेंगे पच्चीस प्लस में तीन से एन में गुना करेंगे थ्री एन और माइनस के ये तीन से एक में गुना करेंगे तो तीन। और यहाँ से अब हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो एक सौ सबको इधर ले, प्लस का पच्चीस से पक्षांतर करेंगे तो माइनस का पच्चीस हो जाएगा, माइनस का तीन है पक्षांतर करेंगे तो प्लस का तीन हो जाएगा, बराबर में तीन एन बचेगा। तो हमारे पास अब क्या बचा, तो एक सौ में से पच्चीस जाएगा तो पचहत्तर, और पचहत्तर में तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पचहत्तर में तीन जोड़ेंगे तो अठहत्तर बराबर तीन एन। ए तीन से इसको अठहत्तर को काटो तो तीन दूना छः कटता है, तो एक जाएगा तीन छक अठारह कटता है, तो यानी छब्बीस ये अठहत्तर होता है, है ना। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि n बराबर क्या आ गया, n बराबर जो है छब्बीस, तो n बराबर हम लिखेंगे छब्बीस, तो n की वैल्यू छब्बीस आ गया ना। अब हम निकालेंगे क्या, हमें तो योग निकालना है इन सभी का, तो योग निकालने के लिए ऐसे निकालते हैं, क्या निकालते हैं बाबू, ऐसे निकालते हैं। तो एस एन बराबर क्या होता है, एस एन बराबर होता है N by two into two A plus में एन माइनस के वन इंटू डी होता है, ठीक है। मैंने कर दिया। अब मान पुट करते हैं, एन के जगह पे हमारे पास कितना ए, एन निकालें छब्बीस, तो हम लिखेंगे छब्बीस बटा में दो इंटू दो गुने में ए, ए की वैल्यू हमारे पास है पच्चीस, तो हम लिखेंगे पच्चीस प्लस में, उसके बाद एन माइनस वन, तो एन के जगह पे हम लिखेंगे छब्बीस क्योंकि एन छब्बीस निकालें, और माइनस के वन इंटू डी, डी के जगह पे हम लिखेंगे तीन, हमने तीन कर दिया। अब यहाँ पे देखो बाबू, दो से भाग देंगे छब्बीस में तो ये तेरह दूना छब्बीस तेरह आएगा, पच्चीस दूना हो जाएगा पचास, और प्लस में इसमें हम क्या करें, छब्बीस में से एक घटाएंगे तो कितना होगा पच्चीस, है ना, और पच्चीस तिया कितना होता है पचहत्तर होता है, ओके। अब यहाँ से क्या करेंगे, तेरह और गुने में पचास और पचहत्तर को जोड़ देना है आपको, तो कितना होगा एक सौ पच्चीस होता है क्या, हाँ एक सौ पच्चीस। अब तेरह से एक सौ पच्चीस में गुना कर देंगे तो गुना कर देते हैं, तेरह पच्चीस पैंसठ के पाँच हो गया, कैरी गया छः, है ना, तेरह दूना छब्बीस और छब्बीस और छः कितना बत्तीस, बत्तीस के दो, है ना, हासिल गया तीन, तेरह कम तेरह, तेरह तीन सोलह, तेरह कम तेरह, तेरह तीन सोलह, सोलह पच्चीस आया, सोलह सौ पच्चीस हमारे पास आंसर आया, इसका योग आया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। तो आपने इस प्रश्न को भी बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। आइए अब हम क्या करते हैं, छठा प्रश्न को सॉल्व करते हैं। ये दो हज़ार बीस के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो छठा प्रश्न क्या कहता है, एक्स अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें जो बिंदुओं ए बिंदु कह रहा है दो कॉमा माइनस पाँच तथा बी बिंदु कह रहा है माइनस दो कॉमा नौ से समदूरस्थ है।
तो x अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें। आपको पता होगा कि x अक्ष पर y नियामक क्या होता है, जीरो होता है, याद रखना। मान लो कि एक बिंदु ये है, इसका बिंदु का नाम रख देते हैं P, मान लो कि ये बिंदु P है और ये कहता है कि x अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें। तो x अक्ष पर मान लो x है ये, ठीक है, और x अक्ष पर y नियामक क्या होता है, जीरो होता है। Y क्या होता है, जीरो होता है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो ये x अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करें जो बिंदुओं A हमारे पास, मान लो कि यहाँ से ये A है और A बिंदु हमारे पास क्या है, दो कॉमा माइनस के पाँच है, हमने कर दिया, ठीक है। और उसके बाद कहता है एक बिंदु B है, तो मान लो ये B है और इस बिंदु का नाम हम रख देते हैं क्या, माइनस के दो कॉमा में नौ, ठीक है, मैंने रख दिया। से समदूरस्थ है, समदूरस्थ का मतलब होता है समान दूरी पर बांट देना, मतलब ये बिंदु जो है इन दोनों को क्या करता है, बराबर बराबर दूरी में बांट देता है। तो हमें क्या कहता है, x का मान ज्ञात करने के लिए, y का मान तो निकल ही गया क्योंकि x अक्ष पर y नियामक यानी x अक्ष पर जो होता है y की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो आपने इसको समझ लिया। अब हम क्या करेंगे, जब ये बिंदु इन दोनों को समान दूरी, समदूरस्थ का मतलब समान दूरी पर बांटती है, तो हम कह सकते हैं कि पी ए बराबर पी बी है। तो यहाँ पे लिख लेना सबसे पहले हल, ठीक है, और हम कह सकते हैं कि पी ए बराबर पी ए बराबर पी बी है। तो हम क्या करेंगे, पी ए की दूरी ज्ञात कर लेंगे और बराबर पी बी की दूरी ज्ञात कर लेंगे, और हमें उससे क्या निकल जाएगा, एक्स का मान निकल जाएगा। तो पी ए की दूरी और पी बी की दूरी हमें ज्ञात करनी है, कोई दिक्कत नहीं, हम आसानी से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से सॉल्व कर रहे हैं, इस बात को ध्यान रखना। पी ए की दूरी, ये पी है और ये ए है, मान लो कि ये हमारे पास एक्स वन है और ये हमारे पास वाई वन है, उसी तरीके से ये एक्स टू है और ये वाई टू है, हम लिख ही देते हैं। ये हमारे पास एक्स वन है और ये हमारे पास वाई वन है, तो एक्स वन की वैल्यू एक्स और वाई वन की वैल्यू जीरो। ये हमारे पास क्या है, एक्स टू है और ये हमारे पास क्या है, वाई टू है। उसी तरीके से इसके लिए ये हमारे पास क्या है, एक्स टू है और ये हमारे पास क्या है, एक्स वन है, क्या है, एक्स वन है, सॉरी वाई वन है, वाई टू क्या मैं करता हूँ, ठीक है। तो ये एक्स टू, ये वाई टू, ये एक्स वन, ये वाई वन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम पी ए की दूरी ज्ञात करेंगे, तो पी ए की दूरी, दूरी सूत्र क्या कहता है कि एक्स वन माइनस के एक्स टू का होल स्क्वायर प्लस में वाई वन माइनस के वाई टू का होल स्क्वायर, ये नहीं होता है। तो हम क्या करते हैं, एक्स वन, एक्स वन यानी एक्स है तो हम डायरेक्ट सूत्र लगा देते हैं, वैसे हम सूत्र लिख देते हैं। दूरी सूत्र क्या होता है याद रखना, दूरी सूत्र बराबर, ठीक है, क्योंकि बच्चे को याद नहीं रहेगा तो कंफ्यूज हो जाएगा। देखो दूरी सूत्र होता है एक्स टू या एक्स वन कोई भी कह सकते, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक्स वन माइनस के एक्स टू, ठीक है, का होल स्क्वायर और प्लस में वाई टू माइनस के वाई वन, ठीक है, इसका होल स्क्वायर। तो आप देखो यहाँ पे वाई वन भी कर सकते हो, अगर मैं ये कहूँ कि एक सीध में रख लूँ तो अच्छा रहेगा, ठीक है, तो उलट पुलट कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो अगर हम यहाँ पे x one minus x two कर दिए हैं तो आप क्या करो, यहाँ भी वही कर लो कि वाई वन माइनस के वाई टू कर लो, है ना, नहीं तो आप कन्फ्यूजन हो जाओ, यानी कन्फ्यूज हो जाओगे, इसलिए ठीक है मैंने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। और इसके ऊपर क्या होता है, रूट होता है। अब इसी से हम ज्ञात करेंगे दोनों पे, पी ए की दूरी भी निकालेंगे तो इसी सूत्र का अप्लाई करेंगे और पी बी की दूरी भी निकालेंगे तो इसी सूत्र का अप्लाई करेंगे। X one minus x two, तो एक्स वन हमारे पास एक्स है और माइनस के एक्स टू, एक्स टू हमारे पास क्या है, दो है, इसका हम कर देंगे होल स्क्वायर प्लस में देखो यहाँ पे वाई वन माइनस के वाई टू, वाई वन की वैल्यू हमारे पास जीरो है और माइनस वाई टू की वैल्यू हमारे पास क्या है, तो वाई टू की वैल्यू हमारे पास बाबू नौ है ना, वाई टू की वैल्यू सॉरी उसमें कहा जा रहा है, इसमें ना जाएंगे, वाई टू की वैल्यू हमारे पास क्या है, माइनस के पाँच है, तो ये माइनस ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का पाँच हो जाएगा, याद रखना, क्योंकि ये पहले से माइनस था और ये माइनस से गुना हो जाएगा तो प्लस का पाँच हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, रूट लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं, ये बराबर है तो हम बराबर लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, क्योंकि पी ए का निकल गया। अब पी बी यानी पी बी इसका निकालेंगे और सूत्र इसी का हम प्रयोग करेंगे। कहता है x one minus x two, तो एक्स वन हमारे पास एक्स है और माइनस के एक्स टू हमारे पास माइनस के दो है, तो ये माइनस ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस का दो हो जाएगा, और ये मैंने कर दिया और इसका ब्रैकेट लगाओ, इसका होल स्क्वायर कर दो, ठीक है, प्लस में वाई वन माइनस के वाई टू है, तो वाई वन हमारे पास क्या, वाई वन जीरो है और माइनस के वाई टू हमारे पास क्या नौ है, तो नौ और इसका कर देंगे होल स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या करेंगे, रूट लगा देंगे, हमने रूट लगा दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अच्छा, इस रूट को हटा देंगे तो थोड़ा बेहतर रहेगा। रूट को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग कर देंगे। तो हम यहाँ पे लिखते हैं दोनों तरफ तरफ वर्ग करने पर, करने पर जब दोनों तरफ वर्ग कर देंगे तो इतना लिख दोगे तो ये वर्ग से क्या होता है, रूट हट जाता है, क्योंकि इसका भी वर्ग करेंगे तो स्क्वायर से रूट हट जाएगा, इसका भी वर्ग करेंगे तो स्क्वायर से रूट हट जाएगा, है ना। तो ये रूट से रूट कैंसिल हो जाएगा ऐसे ही, क्योंकि वर्ग कर दी है इसलिए। तो हमारे पास सिर्फ बचेगा क्या, हमारे पास बचेगा बाबू एक्स माइनस के दो का होल स्क्वायर और प्लस में जीरो प्लस पाँच का होल स्क्वायर। जीरो प्लस पाँच का होल स्क्वायर क्या लिख सकते हो, क्योंकि जीरो पाँच कितना पाँच ही होता है, पाँच का स्क्वायर पच्चीस लिख सकते हो, पच्चीस लिख दिया मैंने। और बराबर में इधर क्या हो जाएगा, एक्स प्लस के दो का होल स्क्वायर और इधर क्या हो जाएगा प्लस में जीरो माइनस नौ, तो माइनस नौ का स्क्वायर क्या होगा, इक्यासी होगा, हमने कर दिया।
अब यहाँ से हम क्या करेंगे बाबू, यहाँ से जो हम करेंगे देख लो, ये आ, ये जो है बाबू ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे है ना, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगेंगे, यानी ये ए रहेगा और ये बी रहेगा। ए माइनस बी का होल स्क्वायर ए स्क्वायर होता है, यानी एक्स स्क्वायर, और प्लस में बी स्क्वायर होता है, बी स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर क्या होता है चार होता है, और माइनस टू ए बी होता है, तो टू ये ए रहेगा ये बी रहेगा, सबको गुना करेंगे तो चार एक्स हो जाएगा, मैंने डायरेक्ट कर दिया। और प्लस में है पच्चीस तो पच्चीस बराबर, इसको भी डायरेक्ट कर दो, ए स्क्वायर मतलब x square plus B square मतलब दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार होता है, और प्लस टू ए बी तो टू ए बी, तो टू से एक्स में गुना करेंगे टू एक्स और टू एक्स में टू में गुना करेंगे तो फोर एक्स, और प्लस में इक्यासी है तो इक्यासी। अब जो कटने वाला काट दो, ये एक्स स्क्वायर से ये एक्स स्क्वायर कैंसिल, ये चार से ये चार कैंसिल, कट गया, ये माइनस का चार एक्स ये प्लस का चार एक्स नहीं कटेगा, तो ये माइनस का चार एक्स रहेगा, प्लस का चार एक्स इधर आया तो माइनस का चार एक्स हो जाएगा, बराबर में ये इक्यासी है तो इक्यासी, प्लस का पच्चीस है पक्षांतर करेंगे तो माइनस का ये पच्चीस हो जाएगा, करेक्ट हमने कर दिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस चार एक्स माइनस चार एक्स माइनस का आठ एक्स हो जाएगा, क्योंकि समान चिन्ह होता है तो संख्या जुटता है और चिन्ह भी छोड़ता है, तो चार गो एक्स माइनस क्या चार गो एक्स माइनस के, तो आठ गो एक्स हो गया माइनस के। अब बराबर में इक्यासी में से हम क्या करेंगे पच्चीस को घटा देंगे, हासिल लेंगे ग्यारह में से पाँच गया तो छः पाँच ग्यारह, ये बचा कितना, ये बचा सात, सात में से दो जाएगा तो ये बचेगा पाँच। अब काटो, इसलिए हम कह सकते हैं कि x बराबर जो हो जाएगा छप्पन माइनस का आठ है, पक्षांतर करेंगे तो बट्टे में आ जाएगा माइनस के आठ, आठ सते छप्पन कट गया, तो x की वैल्यू आ जाएगी बाबू माइनस का सात, यही हमारे पास क्या हो जाएगा आंसर आ जाएगा, ठीक है, माइनस के साथ। तो x की मान आ गया माइनस सात, और यहाँ पे कहते हैं कि x का मान x के जगह पे रखेंगे माइनस सात और y का मान जीरो आ जाएगा, तो माइनस सात कॉमा जीरो हमारे पास ये आंसर आएगा। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं कि x अक्ष पर, ठीक है, x अक्ष अक्ष पर है ना, x अक्ष पर के बिंदु, बिंदु हमारे पास क्या हो जाएगा, यानी बिंदु का <clears throat> नियामक जो हो जाएगा, का नियामक, नियामक है ना, क्या हो जाएगा माइनस सात कॉमा जीरो, यही आंसर है, करेक्ट। <clears throat> तो आपने इसको समझ लिया। आइए अगला प्रश्न लेते हैं। आइए अब हम क्या करते हैं, ये सातवां प्रश्न को हम सॉल्व करते हैं। सातवां प्रश्न कहता है कि यदि टेन थीटा बराबर चार बटा तीन तो इतना इतना का मान होगा। ये 2019 के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है, कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी एग्जाम में पूछा जा चुका हो, हम तो सॉल्व करेंगे इसको। तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे, देखो टेन थीटा बराबर क्या है, यहाँ पे हम लिखते हैं कि टेन थीटा बराबर जो दिया गया दिया गया भैया चार बट्टा तीन दिया गया है, तो टेन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, पी बाई बी होता है। पी यानी परपेंडिकुलर, बी यानी बेस मतलब आधार, तो पी यानी जो है लंब और बी यानी आधार है, तो लंब बटा आधार हुआ। तो हमें जरूरत किसका है, कर्ण का, यानी एच का जरूरत है। तो एच बराबर निकालेंगे क्या, तो कर्ण बराबर क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर का रूट अंडर, तो लंब स्क्वायर यानी पी का स्क्वायर, तो पी का वैल्यू चार है, चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह, प्लस में तीन, तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा नौ, रूट लगा दो, मैंने डायरेक्ट कर दिया। सोलह नौ कितना होता है पच्चीस, रूट लगा दो, पच्चीस का वर्गमूल पाँच होता है, तो एच का मान पाँच आ गया। अब हमें इसका मान निकालना है ना, तो आइए निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे बाबू, ये तो बड़ा आसान है। देखो बाबू थ्री साइन थीटा है तो तीन लिखेंगे और तीन साइन थीटा के बीच में क्या गुना का संबंध है, तो हमने गुना लिखा। और साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है बाबू, साइन थीटा का फॉर्मूला होता है पी बाई एच होता है। क्या होता है, पी बाई एच होता है, है ना। तो पी की वैल्यू हमारे पास क्या है, पी की वैल्यू हमारे पास है चार, तो हम लिखेंगे चार, और एच की वैल्यू हमारे पास क्या है, एच की वैल्यू पाँच, हमने डायरेक्ट कर दिया, यानी साइन थीटा का मान ये मैंने निकाल के रख दिया। प्लस है तो प्लस, दो है तो दो, दो और कॉस थीटा के बीच में क्या है, गुना का संबंध है। कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है बाबू, बी बाई एच होता है, है ना। तो बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू यहाँ पे तीन है तो हम लिखेंगे तीन, और एच की वैल्यू क्या है, एच की वैल्यू हमने निकाला है पाँच, तो हम लिखेंगे पाँच, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। बट्टे सब कुछ सेम है, थ्री साइन थीटा है, यहाँ सिर्फ प्लस है, यहाँ फिर माइनस है, तो सेम मान आएगा, और जहाँ प्लस वहाँ माइनस कर देंगे, ठीक है। तो नीचे वही करते हैं, तीन गुने में चार बटा में पाँच, और प्लस है वहाँ पे हमें क्या करना, माइनस दो गुने तीन बटा में पाँच हमने कर दिया, बराबर सीधर आ जाओ, चार तीन बारह, बारह बटे हो जाएगा पाँच, और प्लस में चार तीन बारह है ना, सॉरी तीन दूना छः, छः बटे हो जाएगा पाँच, और बटे फिर वही बारह बटे में पाँच, ये पल ये माइनस हो जाएगा, और वही आ जाएगा तीन दूना छः बटे में पाँच आ जाएगा। सबका एलसीएम ले लो ना, क्या दिक्कत है। तो हम एलसीएम लेंगे, पाँच पाँच का एलसीएम, तो ये पाँच। अब देखो पाँच से पाँच में भाग देंगे तो भागफल एक, एक से बारह में गुना करेंगे तो बारह, ये प्लस है तो प्लस, सेम वही प्रोसेस ये छः आ जाएगा, है ना। पाँच से पाँच में भाग दे भागफल एक, एक से छः में गुना करेंगे छः, ठीक है। अब ये मेन बटा है तो मेन बटा रखेंगे। अब इसका भी वही होगा, पाँच पाँच का एलसीएम पाँच होता है। अब वो क्या करेंगे, ये आ जाएगा बारह और माइनस के ये आ जाएगा छः, है कि नहीं, क्योंकि बटा के घटाव करेंगे तो वही ना आएगा, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। ये पाँच से पाँच कैंसिल, तो हमारे पास आएगा क्या, हमारे पास जो आएगा बाबू बारह छः अठारह आ जाएगा, और बटा में ये पाँच से पाँच कैंसिल है, और बारह में से छः गया तो कितना छः आएगा, छतरी अठारह काट दो तो आ गया हमारे पास तीन, यही आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू। तो हमने इस प्रश्न को बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया, ये प्रश्न था सात। ओके, आइए अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं।
तो यहाँ पे हम क्या करेंगे बाबू, आठवां प्रश्न को हम बेहतरीन तरीके से सॉल्व करेंगे। आठवां देखिए कि दो वृत्तों की त्रिज्या क्रमशः 19 सेंटीमीटर 9 सेंटीमीटर है, तो उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि इन दोनों वृत्त की परिधियों के योग के बराबर है। कहने का मतलब दो गो वृत्त है कि दो वृत्त है, एक ये वृत्त है एक ये वृत्त है, दोनों वृत्त का परिधि का योग जो है किसी तीसरे वृत्त की परिधि के बराबर है। तो कहता है तीसरे वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करने के लिए, तो बड़ा सिंपल है। पहले वृत्त की जो त्रिज्या है वो हमारे पास 19 सेंटीमीटर और दूसरे वृत्त की त्रिज्या जो है 9 सेंटीमीटर है, तो तीसरे वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करनी है। कहने का मतलब आर वन हो जाएगा हमारे पास 19 सेंटीमीटर और are to हो जाएगा हमारे पास कितना 9 सेंटीमीटर, और यहाँ पे आर थ्री हमें ज्ञात करके बताना है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं डायरेक्ट हल, क्योंकि परिधि का योग करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे दो वृत्त के परिधि का योग, परिधि परिधियों, दो वृत्त के परिधियों का योग है ना बराबर तीसरे तीसरे वृत्त के परिधि। तो लिखते हैं परिधि, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो दो वृत्त की परिधियों का योग तो हम लिखते हैं वही वृत्त की परिधि क्या होता है, टू पाई आर होता है ना। आर वन यहाँ पे लिख देंगे तो यहाँ पे आर वन लिखते हैं, ठीक है, two pi R one plus में दूसरे वृत्त टू पाई are to बराबर तीसरे वृत्त की परिधि टू पाई आर थ्री कर देते हैं। इसमें हम टू पाई कॉमन ले सकते हैं, तो टू पाई कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा आर वन प्लस में are to बराबर में टू पाई आर थ्री. तो यहाँ पे देखो टू पाई से टू पाई कैंसिल, अब R one plus R two, R one का मान है उन्नीस और प्लस में are to का मान क्या है, are to का मान है नौ और बराबर में आर थ्री है तो आर थ्री. तो अब यहाँ पे देखो इसका मान कितना आ गया बाबू, है ना, उन्नीस और नौ कितना होता है बाबू, ये अट्ठाईस और बराबर में आर थ्री. तो आर थ्री का मान क्या आ गया बाबू, अट्ठाईस आंसर आ गया। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, यही हमारे पास आंसर है। ओके, तो आपने आठवां प्रश्न को सॉल्व कर लिया। अब हम क्या करेंगे बाबू, नौवां प्रश्न को हम सॉल्व करेंगे। जरा ध्यान से देखिएगा नौवां प्रश्न, है ना। नौवां प्रश्न तो बहुत सिंपल है, ये हमें कहता है वर्ग अंतराल दिया गया, बारंबारता दिया गया है, है ना, हमें माध्य ज्ञात करना है। तो चलो ज्ञात कर देते हैं, क्या दिक्कत है। बाबू वर्ग अंतराल यहाँ पे लिखते हैं सबसे पहले वर्ग अंतराल, अंतराल है ना, तो वर्ग अंतराल है। उसके बाद क्या है हमारे पास, बारंबारता है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं बारंबारता, कोई दिक्कत नहीं।
तो देखो बारंबारता को हम किससे प्रेजेंट करते हैं, हम यहाँ पे एफ से प्रेजेंट करते हैं, है ना। तो वो लिख लेते हैं सबसे पहले। तो वर्ग अंतराल जो हमारे पास है वो जीरो से लेकर के दस तक है, और फिर दस से हमारे पास कितना है, बीस है, फिर बीस से हमारे पास कितना है, तीस है, और तीस से हमारे पास कितना है बाबू, चालीस है, then चालीस से क्या है हमारे पास, पचास है, हम पचास लिख दिए। बारंबारता क्या हमारे पास सात है, फिर आठ है, फिर उसके बाद क्या है, आठ के बाद सोलह है, then उसके बाद नौ है, उसके बाद दस है, ठीक है, ये आ गया। तो हमने तो इसको लिख लिया है जैसा था वैसा करके, ओके। अच्छा, आपको ये पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे माध्य बराबर क्या होता है बाबू, तो यहाँ पे लिखते हैं बाबू माध्य बराबर सिग्मा एफ एक्स और बट्टे में सिग्मा एफ, यही ना होता है, ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे देखो एफ तो हमारे पास है, लेकिन हमें एक्स भी ज्ञात करना होगा, एक्स, क्योंकि F X F into X है, है ना। तो एक्स ज्ञात करेंगे तभी तो एफ इंटू एक्स कर पाएंगे, नहीं तो नहीं ना कर पाएंगे। तो चलिए हम क्या करते हैं, एफ इंटू एक्स ज्ञात करने के लिए सबसे पहले एक्स हम ज्ञात कर लेते हैं। एक्स क्या होता है हमारे पास, एक्स जो होता है वर्ग चिन्ह होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वर्ग चिन्ह ज्ञात कर लेंगे। और वर्ग चिन्ह आपको ज्ञात करने आता है या नहीं ज्ञात करने आता है, आता ही होगा। वर्ग चिन्ह हम कैसे ज्ञात करते हैं आपको पता है, चलिए निकाल करके बताते हैं। हम क्या करते हैं, जैसे इन दोनों को जोड़ देंगे और जोड़ने के बाद इसका आधा कर दें, जीरो और दस को जोड़ेंगे तो दस, दस का आधा पाँच होता है, हमने पाँच कर दिया, ये हो गया वर्ग चिन्ह, यानी एक्स निकल गया। दस और बीस को जोड़ेंगे तो कितना, तीस, तीस का आधा करेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा पंद्रह, ठीक है। जब दो चीज़ आपको निकल जाए ना तो अब ऑटोमेटिक निकाल सकते हो, क्यों, क्योंकि इन दोनों का अंतर जो भी आएगा ना उसी को जोड़ते चले जाओ। तो इन दोनों के अंतर क्या है, दस है, दस जोड़ते चले जाओ। पंद्रह दस कितना होता है बाबू, तो पंद्रह और दस जो होता है ना वो जो होता है पच्चीस होता है, ठीक है। पच्चीस और दस कितना होता है, पच्चीस और दस पैंतीस होता है। पैंतीस और दस कितना होता है, तो पैंतीस दस पैंतालीस होता है, ठीक है। ये मैंने कर दिया क्योंकि आप सभी को जोड़ करके लाओगे तो उतना ही। देखो चालीस और पचास नब्बे, नब्बे का आधा पैंतालीस, तीस चालीस का, तीस चालीस कितना होता है सत्तर, सत्तर का आधा पैंतीस, मतलब ऐसे कर सकते, कोई दिक्कत नहीं। तो हमने x निकल गया, निकाल लिया, लेकिन हमें तो सूत्र कहता है कि एफ एक्स चाहिए हमें, तो एफ एक्स यानी एफ से एक्स में गुना करेंगे, मतलब एफ बारंबारता है और एक्स जो है वर्ग चिन्ह है, तो वर्ग चिन्ह गुने बारंबारता आपको ज्ञात करना पड़ेगा। तो एफ एक्स हम ज्ञात कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखते हैं कितना आता है वर्ग चिन्ह गुने बारंबारता। तो इससे इसमें मल्टीप्लाई सात पचे पैंतीस हो जाएगा, तो हम यहाँ पे लिखते हैं क्या, पैंतीस, करेक्ट।
पंडट है कितना होता है बाबू, 120 होता है, तो हम 120 लिखेंगे। 25 से 16 में गुना करो तो कितना होता है, चलो कोई दिक्कत नहीं, 16 पंचे अस्सी के जीरो है ना, हासिल 8 हो गया, 16 दूना बत्तीस, बत्तीस आठ चालीस, चार सौ हो गया। अरे सामने हमको लिखना चाहिए, कोई बात नहीं, ये इसका है, ठीक है। अच्छा आप सामने से हम कॉपरेट करते हैं या लिख ही देते हैं, कायला दिक्कत तुम लोग करोगे, है ना, सामने सामने लिखना 400, करेक्ट। अब 35 से 9 में गुना करो तो 9 पचे 45 है ना, 45 के कितना होता है, 5 होता है, हासिल गया 4, 9 तीन सत्ताईस, सत्ताईस चार कितना होता है बाबू, सत्ताईस चार सुनते हैं कि 31 होता है, तो 31 से लिख दिए। 10 से चार सौ, दस से हम 45 में गुना करेंगे तो कितना होगा, 450 होगा। मैंने गुना कर दिया। अब क्या करेंगे बाबू, एफ एक्स जो है तो ये जो भी हमने लाया इन सभी का योग करेंगे ना, क्योंकि सिग्मा कहता है कि सिग्मा का मतलब ही होता है जोड़ होता है, तो सिग्मा एफ एक्स कहने का मतलब एफ एक्स जो भी आया है उन सब का योग होना चाहिए, तो इन सब का योग करेंगे तो कितना होगा। देखो बाबू वीडियो पॉज करके मैंने जोड़ लिया है, आप लोग जोड़ लेना, कितना होता है तो 1320 होता है, ठीक है, ओके, क्योंकि उससे समय थोड़ा बचत होती है, तो मैंने 1320 ला दिया। ये हमारे पास सिग्मा एफ एक्स का मान आया। अब हमें नीचे चाहिए सिग्मा एफ, सिग्मा का मतलब योग होता है, तो इस सबको योग करो, तो इन सभी को जोड़ेंगे तो कितना होगा, सभी को जोड़ोगे तो बाबू 50 होगा, देख लेना, है ना। देखो आठ सात पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस और नौ को जोड़ो, है ना, तो इक्कीस नौ जोड़ोगे तो तीस, तीस के हो जाएगा हमारे पास जीरो, हासिल हो जाएगा तीन, तीन एक चार, चार एक पाँच, पचास हो जाएगा, ठीक है। तो ये सिग्मा आ गया, अरे सिग्मा मैं कैसे लिख रहा हूँ, ठीक है, आप लोग कॉपरेट कर लेना। सिग्मा एफ जो हमारे पास पचास आ गया और सिग्मा एफ इंटू एक्स तेरह सौ बीस आ गया। चलिए रखते हैं, सिग्मा एफ इंटू एक्स तेरह सौ बीस करते हैं और सिग्मा एफ हमारे पास पचास करते हैं। ये जीरो से जीरो कैंसिल, पचास से एक सौ बत्तीस को काटो तो कितना होगा, चलो भाग देते हैं, पाँच से भाग देंगे तो पाँच दूना दस आया, ठीक है, तेरह में से दस घटाएंगे तो तीन आएगा, तो तीन इधर जाएगा तो ये बत्तीस हो जाएगा, छः पंचे तीस हुआ, तो बत्तीस में से तीस घटाएंगे तो दो आएगा, तो दो में पाँच से भाग देंगे लगेगा नहीं, दशमलव बैठाओ तो वो हो जाएगा बीस, पाँच चौके बीस यानी छब्बीस दशमलव चार आएगा। यही हमारे पास आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करना। ये प्रश्न था नौवां प्रश्न, ठीक है। आइए दसवां देख लेते हैं। दसवां क्या कहता है बाबू, यहाँ पे देख लो, ये बहुत सिंपल है। एक बक्से में चार लाल गेंद, चार लाल एवं छह काली गेंद है, है ना। देखो बाबू, एक बक्सा है जिसमें लाल गेंद कितने हैं बाबू, तो लाल जो है ना वो चार है। काली गेंद कितने हैं बाबू, तो काली गेंद जो है ना छः गेंद है। कुल गेंद कितने हुए, तो यहाँ पे लिखेंगे कुल गेंद, कुल गेंद हो गए छः चार दस हो गए, ठीक है।
हमें निकालना क्या है, तो बक्से में से एक ही यदृच्छा छाया निकाला जाता है तो इसके काले गेंद होने की प्रायिकता क्या होगी। तो बाबू काले गेंद होने की प्रायिकता यहाँ पे लिखेंगे, काले गेंद होने की प्रायिकता, है ना। तो प्रायिकता बराबर क्या होता है, संभव परिणाम बटे कुल परिणाम। तो संभव परिणाम कौन होता है, जो कहा जा रहा है वही होता है। तो काले गेंद, तो काले गेंद इसमें कितने हैं, छः है, तो यही संभव परिणाम है, और बटे कुल परिणाम, कुल परिणाम दस है तो दस काट दो, तीन दूना छः करता है और पाँच दूना दस करता है, तो तीन बट्टा हो जाएगा पाँच, और यही हमारे पास आंसर आ गया। ठीक है, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, Telegram channel Pankaj study centre, ठीक है, वहां पे जा करके देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।